उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव को लेकर सरगर्मियाँ जोरों पर हैं। राजनीतिक दल जीत का दम भरने के साथ साथ गठबंधन पर भी जोर दे रहे हैं, इसलिए वो दुश्मनों को भी गले लगाने को तैयार हैं। सुबह सपा अध्यक्ष omprakash rajbhar ने भी BJP के साथ जाने के संकेत दिए हैं, लेकिन इसके लिए उन्होंने एक शर्त भी रखी है जो सत्तारूढ़ दल की मुश्किलें बढ़ाएगी। राजनीति में कब क्या हो जाए कुछ कहा नहीं जा सकता। नेता नफा नुकसान देखकर दुश्मनों से भी गलबहियां करने से परहेज नहीं करते, जबकि दोस्त को भुलाकर उससे अदावत शुरू कर देते हैं। अब उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के मद्देनजर भी नेताओं ने अपना नफा नुकसान देखना शुरू कर दिया है और गठबंधन की नई कहानी लिखने को तैयार हो रहे हैं। सुबह सपा अध्यक्ष omprakash rajbhar अब खुद BJP में जाने को तैयार बैठे हैं। सूत्रों के अनुसार ओपी राजभर की BJP नेतृत्व से वार्ता भी शुरू हो चुकी है। राजभर ने कहा कि राजनीति में संभावनाएं खुली रहती हैं। सामाजिक न्याय समिति की रिपोर्ट लागू करने, स्नातकोत्तर तक की एक समान फ्री शिक्षा, घरेलू बिजली बिल माफी जैसी मांगे हैं, जो लागू करेगा उसके साथ जाने को तैयार हैं। ओपी राजभर ने कहा कि समाज हित में राजभर कोई भी कदम उठाने को तैयार हैं। उन्होंने कहा कि BJP से बात बनी तो सिर्फ वो नहीं बल्कि पूरा भागीदारी मोर्चा साथ जाएगा। अब सवाल ये है कि आखिर राजभर इसके लिए असदुद्दीन ओवैसी को कैसे मनाएँगे। राजभर का कहना है कि वो भी BJP विरोधी थे, लेकिन अब जाने को तैयार हैं। वैसे ही ओवैसी से बात की जाएगी। राजभर के बयान के बाद बहरहाल इतना साफ दिख रहा है कि उनकी BJP साथ वापसी लगभग तय है, लेकिन सवाल ओवैसी का है और वो BJP के साथ हाथ मिलाने को बिल्कुल तैयार नहीं होंगे। यानी साफ है कि ओवैसी और BJP कभी साथ नहीं आएँगे। ऐसे में देखना दिलचस्प होगा कि क्या राजनीतिक फायदे के लिए राजभर ओवैसी का साथ छोड़ेंगे या फिर BJP को निराश करेंगे। DB Live की रिपोर्ट।